इसके बाद आएंगे लॉर्ड हार्डिंग। लॉर्ड हार्डिंग ने 1844 से लेकर 1848 तक भारत के गवर्नर जनरल बनकर रहेंगे। उसके समय की महत्वपूर्ण घटना अगर बात करें तो प्रथम आंग्ल सिख युद्ध 1845 से 46 वाला, और इस युद्ध का परिणाम जो था वह अंग्रेजों के पक्ष में रहेगा। अंग्रेजों ने अपना साम्राज्य जलंधर से पंजाब तक विस्तृत कर लिया, आपको मैप में दिख रहा होगा। उसके सुधारों में मुख्य रूप से उत्पाद कर से बहुत सी वस्तुओं को मुक्त कराना, नमक पर वसूली होने वाली राशि को आधा कर देना, साथ ही नरबलि तथा सती प्रथा के प्रचलन पर प्रतिबंध लगाना आदि शामिल थे। तो लॉर्ड हार्डिंग ने ज़्यादा कुछ नहीं किया, एक ही युद्ध है तो सिख युद्ध याद रखिएगा, शॉर्टकट है कि सिख जो है वो बहुत हार्ड स्वभाव के होते हैं, हार्ड लोग होते हैं, तो सिखों को हराने वाला हार्डिंग याद रह जाएगा आपको, हार्ड से हार्डिंग। नेक्स्ट गवर्नर जनरल के रूप में लॉर्ड डलहौजी जो हैं 1848 में earl of Dalhousie governor general बनकर भारत आएंगे। उनका शासनकाल जो है आधुनिक इतिहास में एक स्मरणीय काल रहा है, क्योंकि।